हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। सो फ्रेंड्स, आज हम भारतवर्ष के mcq लगाने वाले हैं। भारतवर्ष के कुछ महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ करेंगे। बहुत सारे लोग अभी तक भी ये नहीं सोच रहे हैं कि हमारा फरवरी में एग्ज़ाम है, थोड़ा एग्ज़ाम टाइम में इतने ज़्यादा फिर परेशान होते हो ना कि अब अब तक तैयारी नहीं हुई। अभी से तैयारी करोगे तो ही तैयारी होगी ना, अभी बिल्कुल ऐसे निष्क्रिय रूप से बैठे हो, है ना, तो थोड़ा सा सक्रिय हो जाओ और तैयारी करना स्टार्ट कर दो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो लोग भी पहली बार वीडियो देख रहे हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जुनून बैच स्टार्ट हो गया है कल से। कल हमने सतत विकास लक्ष्य को ट्रिक द्वारा हमारे जो ऑनलाइन बैच में तैयार करवाया है और आज रात को नौ बजे उसका टेस्ट होगा। जो भी लोग ज्वाइन करना चाहते हैं हमारा जुनून बैच ज्वाइन कर सकते हैं। उसका जो अगला टॉपिक होगा ये भारतवर्ष ही होगा, भारतवर्ष ही चलेगा अगले दो तीन दिन, जिसमें हम भारतवर्ष के सारे फैक्ट ट्रिक द्वारा और बहुत ईजी लैंग्वेज में कवर कराएंगे। पहला क्वेश्चन है, छांदोग्य उपनिषद के किस अध्याय में आत्मज्ञान की प्राप्ति के सिद्धांत का वर्णन किया है? पहला अध्याय, दूसरा अध्याय, सातवां अध्याय, छठवां अध्याय। सबसे पहले बात करते हैं छांदोग्य उपनिषद किसका भाग है। तो जो छांदोग्य उपनिषद है वो सामवेदीय ब्राह्मण का एक भाग है। किसका है? सामवेद। छांदोग्य उपनिषद किस वेद का भाग है? तो छांदोग्य जो उपनिषद है वो सामवेद, एक सामवेद से जुड़ा हुआ है और हर वेद का उपनिषद होता है। ऐसे ही छांदोग्य उपनिषद किसका है? सामवेद का है। और ये प्राचीन प्राचीन उपनिषद टोटल दस उपनिषद हैं प्राचीन, और ये प्राचीन दस उपनिषदों में से सबसे बड़ा उपनिषद में से भी जाना जाता है। इस यह ब्रह्म ज्ञान के लिए भी जाना जाता है, याद रखना, इसको ब्रह्म ज्ञान के लिए भी जाना जाता है। आपसे पूछ सकते हैं किस उपनिषद को ब्रह्म ज्ञान के लिए भी जाना जाता है, तो छांदोग्य उपनिषद को ही ब्रह्म ज्ञान के लिए जाना जाता है। इसके अलावा इसमें तत्व ज्ञान की भी बात की गई है, आत्मज्ञान की भी बात की गई है। इसमें जो बातें की गई हैं वो संवादात्मक तरीके से की गई है, इस प्रकार से की गई जैसे कोई एक दूसरे से संवाद करता है। इसके अलावा आत्मा की खोज भी बताया गया है। एक और क्वेश्चन इससे पूछा जाता है कि इसमें मनुष्य की जो सामान्य आयु है वो कितनी बताई है। छांदोग्य उपनिषद में मनुष्य की सामान्य आयु एक सौ सोलह वर्ष बताई है। छांदोग्य उपनिषद में मनुष्य की सामान्य आयु कितनी बताई है? एक सौ सोलह वर्ष बताई है। इसके अलावा छांदोग्य उपनिषद में कृष्ण देव की पुत्र का उल्लेख ऋषि घोरा अंगिरस के छात्र के रूप में किया है। मतलब जो कृष्ण का उल्लेख है, भगवान कृष्ण का उल्लेख है, वो ऋषि घोर अंगिरस के छात्र के रूप में किया है। ये इसका वर्णन भी इसी छांदोग्य उपनिषद में किया गया है। और ये एक श्रुति ग्रंथ है जो सुन के मतलब लिखे गए हैं और इनकी संख्या लगभग एक सौ आठ है, लेकिन मुख्य जो है तेरह ही उपनिषद होते हैं। तो छांदोग्य उपनिषद के बारे में ये सारा याद रखना। तो ये प्राचीनतम दस उपनिषद जो हैं, दस प्राचीन हैं, उनमें से नवा उपनिषद है और सबसे बड़ा उपनिषद कहा जाता है। इसको तलवाकार भी, तलबकार भी बोला जाता है, उसको इसी रूप में मान्यता प्राप्त होती है।
तो ये छांदोग्य उपनिषद के बारे में ये सारे फैक्ट याद रखिएगा। इसके अलावा इसके किस अध्याय में आत्मज्ञान की प्राप्ति का वर्णन है, तो इसके जो सातवां अध्याय है उसमें आत्मज्ञान की प्राप्ति का वर्णन है। इसके अलावा जो इसमें ब्रह्म ज्ञान के लिए ये पूछते हैं कि ये जो छांदोग्य उपनिषद है सबसे ज़्यादा किसके लिए जाना जाता है, तो ये सबसे ज़्यादा ब्रह्म ज्ञान के लिए जाना जाता है। छांदोग्य उपनिषद सबसे ज़्यादा किसके लिए जाना जाता है? ब्रह्म ज्ञान के लिए जाना जाता है। ये फैक्ट भी याद रखिएगा। अगला है मौर्य काल में जो न्याय शास्त्र की शिक्षा दी जाती थी वो उस उसको क्या बोला जाता था? मौर्य काल जो मौर्य काल जो हुआ था, जब अशोक का जो काल होता था, अशोक का जो समय है, उस काल में जो शिक्षा दी जाती थी उस शिक्षा को क्या कहा जाता था? वो भी न्याय की शिक्षा दो दी जाती थी, तो उसको कहा जाता था आन्वीक्षिकी। मौर्य काल में न्याय शास्त्र की शिक्षा को क्या कहा जाता था? आन्वीक्षिकी कहा जाता। त्रयी को हम तीन वेद कह कहते थे। इसके अलावा जो मौर्य काल है, मौर्य काल की स्थापना जो की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी, जो कि अशोक के दादाजी थे। और 322 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने इसकी मौर्य समाज की स्थापना, सॉरी मौर्य जो साम्राज्य की स्थापना की थी। और ये जो 322 ईसा पूर्व से ये 185 ईसा पूर्व तक चला था। कब तक चला था? 322 ईसा पूर्व से 185 ईसा पूर्व तक चला था। और इसकी जो राजधानी थी मौर्य काल की, जो मौर्य पूरा जो साम्राज्य था उसकी जो राजधानी थी वो थी पाटलिपुत्र। मौर्य साम्राज्य की राजधानी कौन सी थी? मौर्य साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी, जिसको आज का पटना कहा जाता है। और ये लोग, ये जो मौर्य काल था अपने शिलालेख कला, मूर्ति कला के लिए जाना जाता था। इसके प्रमुख शासक सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य ही थे, जो कि इसके स्थापक थे। फिर इनके लड़के थे बिंदुसार और फिर उनके लड़के थे अशोक। ये तीन के कारण ही इसको जाना जाता है। ये तीन ही शासक थे, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक, इन तीनों के कारण ही जाना जाता है। और मौर्य वंश का जो अंतिम शासक था वो था बृहदत्त। कौन सा था? बृहदत्त जो था वो मौर्य वंश का अंतिम शासक था, याद रखिएगा। मौर्य राजवंश ने करीब एक सौ सैंतीस वर्ष तक शासन किया था। मौर्य वंश ने कब तक शासन किया था? करीब एक सौ सैंतीस वर्ष तक इसने शासन किया था। और इनकी जो स्थापना का श्रेय चंद्रगुप्त मौर्य और उनके जो मंत्री थे जिनको विष्णुगुप्त या चाणक्य कहा जाता है, वो उनको कहा जाता है। तो याद रखना 322 से एक सौ पचासी ईसा पूर्व, मतलब करीब एक सौ सैंतीस वर्ष तक इसने शासन किया था। और मौर्य काल में जो न्याय की जो शिक्षा दी जाती थी उसको क्या बोलते थे? तो मौर्य काल में जो न्याय की शिक्षा दी जाती थी उसको आन्वीक्षिकी कहते थे। क्या बोलते थे उसको? आन्वीक्षिकी कहते थे। मौर्य काल में बृहदत्त के बाद जो अंतिम, जो अगला जो शासक, अगला जो वंश आया था वो आया था, उन्होंने नंद वंश की जो स्थापना, इन्होंने नंद वंश को हराकर इन्होंने अपनी स्थापना की थी। मतलब जो नंद वंश, नंद अंतिम नंद शासक था घनानंद, उसको चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित किया था।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा? आन्वीक्षिकी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मनुस्मृति के अनुसार पृथ्वी पर ब्राह्मण उस, पृथ्वी पर उत्पन्न होने वाले सभी मानवों को अग्रजन्मा ब्राह्मण ने शिक्षा दी है। किसकी शिक्षा दी है? मनुस्मृति किसके बारे में बोलती है? किस मनुस्मृति क्या बोलती है कि जितने भी जितने भी लोग पृथ्वी पर उत्पन्न होंगे उन उन सभी मानवों को जो शिक्षा प्रदान करेंगे, अग्रजन्मा ब्राह्मण से शिक्षा प्रदान करी है, तो किसकी शिक्षा दी है? मोक्ष की की है, चरित्र की की है, ब्रह्मा की की है, वेदों की की है? तो ये की है चरित्र की। मनुस्मृति के अनुसार पृथ्वी पर उत्पन्न होने वाले सभी मानवों को अग्रजन्मा ब्राह्मण ने शिक्षा किसकी प्रदान की है? चरित्र की शिक्षा प्रदान की है। मनुस्मृति ही एक ऐसी आधारशिला है जिसके ऊपर मिस्र की, परासिया की, ग्रेसियन की और रोमन की कानूनी संहिता का गठन हुआ है। ये हिंदू धर्म और मानव जाति का एक प्राचीन धर्मशास्त्र व प्रथम विधान है। सत्रह सौ छिहत्तर में इसका अंग्रेजी में अनुवाद हो गया था। इसको मानव धर्मशास्त्र या मनु के कानून के रूप में भी जाना जाता है। इसको हिंदू संहिता भी कहा जाता है और ये हमारा एक धार्मिक ग्रंथ भी कहा जाता है, ये याद रखिएगा। मनुस्मृति ने बोला है कि जो सृष्टि की उत्पत्ति होती है, जो जितनी भी सृष्टि की उत्पत्ति होती है वो हमारे नित्य कर्मों के द्वारा, आश्रम द्वारा, वर्णाश्रम व्यवस्था, ये सारी जो चीज़ें होती हैं, ये पूरी का पूरा जो सृष्टि है इन्हीं के द्वारा ही बनी हुई रहती है। ये मनु और मनुस्मृति में मानव समाज का भी सबसे पहले वर्णन किया है। आपसे पूछेंगे किस स्मृति में मानव समाज का सबसे पहले वर्णन किया है, तो मनुस्मृति में ही किया गया है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, <clears throat> ये पढ़ लो एक बारी। मनुस्मृति क्या है? मनुस्मृति हिंदू धर्म व मानव जाति का प्राचीन धर्मशास्त्र व प्रथम विधान है। सत्रह सौ छिहत्तर में अंग्रेजी में अनुवाद करने वाले प्रथम इस पहले संस्कृत ग्रंथों में से ये मनुस्मृति था जिसका जिसका अनुवाद किया था विलियम जोन्स ने। ये भी पूछते हैं कि मनुस्मृति का अनुवाद किसने किया था, तो विलियम जोन्स ने किया था। और ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार के लाभ के लिए हिंदू कानून का निर्माण करने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया था। फ्रेंड्स, ये हमारा जुनून बैच है, इसके बारे में मैं सारी जानकारी दे देती हूँ। कल से इसकी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। इसमें हम ट्रिक द्वारा सारे फैक्ट कवर करवा रहे हैं, ऑडियो लेक्चर्स रहेंगे, सारे जितने भी कठिन से कठिन टॉपिक है वो सारा आपको ट्रिक द्वारा याद करवाया जाएगा। ये मान लो आपको घोल कर पिलाया जाएगा। हर जगह बेस्ट कोचिंग्स हैं, सारे जगह आप पढ़ रहे होगे, वीडियो लेक्चर्स भी पढ़ रहे होगे, बुक से भी पढ़ रहे होगे, पर ये सारी चीज़ें आपको उपलब्ध है। मैं कुछ अलग लेके आई हूँ इस बारी।
सारा कुछ जो है मैं ऑडियो के रूप में इस बार करवा रही हूँ, जैसे कि मैं वीडियो में आपको बताती हूँ, ऐसे ही स्पेशली हर एक टॉपिक को स्पेशल तरीके से समझा रही हूँ। चार्ट और चित्रों द्वारा टॉपिक याद करवाया जा रहा है। टॉपिक वाइज थ्योरी की ई बुक दी जाएगी। जैसे कि कल का जो हमारा टॉपिक था, पंद्रह तारीख से ही क्लास स्टार्ट हुई, अभी ज़्यादा नहीं हुआ है, तो जितना जल्दी आप ज्वाइन करोगे उतना अच्छा है। भले ही आप अभी अभी आप कुछ और कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, पर ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपके पास सारी ई बुक आपको मिलती जाए। तो जितना भी टॉपिक, जैसे कल मैंने एसडीजी का 2023-24 करवाया है, मध्य प्रदेश का भारत में जो भी स्थान लगा है अभी, बाकी एसडीजी क्या होता है, कब कौन सा संस्करण है, कौन जारी करता है, ये सारा कुछ और किस लक्ष्य में क्या कहा गया है, ये मैंने पूरा ट्रिक द्वारा याद करवाया है। और कल का जो अगला जो हमारा टॉपिक होगा वो भारतवर्ष होगा। भारतवर्ष क्या है, कहाँ पे कितने नाम दिए गए हैं, किस जगह किसने भारत को क्या-क्या नाम दिया है, ये हमारा अगला टॉपिक रहेगा। ये सारा भी मैं ट्रिक और चित्रों द्वारा कवर कराऊंगी। टेस्ट टॉपिक वाइज होंगे, जैसे कि आज मैंने ये कवर करा दिया है एसडीजी वाला, तो अब रात को 10 बजे इसका, कल मैंने एसडीजी कवर करा दिया था, तो आज रात को 10 बजे उसका टेस्ट होगा। तो ये सारी चीज़ें टॉपिक तैयार होता जाएगा और टेस्ट लेते जाएंगे। ट्रिक द्वारा याद होगा, ऑडियो लेक्चर द्वारा कठिन टॉपिक याद करवाए जाएंगे, टेस्ट टॉपिक वाइज होगा। ये पचहत्तर सौ mcq की बुकलेट दी जाएगी, पचहत्तर सौ mcq दिए जाएंगे। एमपी स्पेशल की तीन हज़ार mcq बुक डाल दी गई है, जो हमारा आपको ग्रुप मिलेगा, तीन ग्रुप मिलेंगे, एक व्हाट्सअप का मिलेगा, दो टेलीग्राम के मिलेंगे। टेलीग्राम का जो हमारा प्राइवेट ग्रुप है उसमें ये ई बुक डाल दी है। पचहत्तर सौ प्रैक्टिस सेट, पच्चीस सौ plus current affair, Madhya Pradesh special current और डेली का टारगेट रहेगा। यूनिट वाइज हर यूनिट के बेस्ट एक हज़ार mcq रहेंगे। कठिन से कठिन जो यूनिट है, चाहे यूनिट वन हो, चाहे सेवन हो, चाहे फाइव हो, चाहे सिक्स हो, बेस्ट बेस्ट कलेक्शन किस प्रकार से क्वेश्चन बन सकते हैं, सारा कुछ करवाया जाएगा और फनी ट्रिक से याद करवाया जाएगा। तो अगर आप हमारा ये पूरा पैकेज लेना चाहते हैं तो शुरू के जो पचास लोग हैं उनको डिस्काउंट दिया जा रहा है। फिर ये उन्नीस सौ निन्यानवे हो जा, शुरू के हंड्रेड पचास तो हो चुके हैं, हंड्रेड लोग, हंड्रेड जो स्टूडेंट हैं उनमें चार या पाँच और कम बचे हैं, तो शुरू के हंड्रेड लोगों को डिस्काउंट दिया जा रहा है। उसके बाद ये इसका चार्ज उन्नीस सौ निन्यानवे हो जाएगा। तो जो भी अपना बुक करना चाहते हैं ये अपना पूरा पैकेज बुक कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें इसमें मिलेंगी, इसके बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना है। वही मैंने कहा कि सारी जगह आपको सब चीज़ मिल जाती है, बुक्स भी मिल जाती हैं, वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाते हैं, सब कुछ मिल जाता है, लेकिन हम कुछ अलग कर रहे हैं। हम आपको घोल कर पिला रहे हैं ट्रिक द्वारा, बोल कर, कैसे भी किस छोटे से छोटे टॉपिक से mcq बन सकते हैं वो सारा हम कवर करा रहे हैं। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर दीजिएगा और अपनी जितना जल्दी बुकिंग हो सके कराइएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लेट होंगे उतना आप टॉपिक से पिछड़ते जाएंगे। Six two six zero one nine zero nine double four ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पे आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ में Instagram पर भी आपको हमारी बहुत अच्छी अच्छी रील्स क्वेश्चन की मिल जाएंगी, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन एडवांस लेवल के आपको मिल जाएंगे। तो akanksha उन्नीस सौ सत्तावन पर भी आप फॉलो कर लीजिएगा।
ये जो इस प्रकार के क्वेश्चन हैं भारतवर्ष के वेदों के जो कठिन से कठिन क्वेश्चन है उनको सरल तरीके से किस प्रकार से आप वो लिख कर याद कर सकते हो, ये सारा भी हम करवाएंगे, तो ये याद रखिएगा। और जैसे कि उपनिषद कर रहे हैं या तीर्थकर कर रहे हैं, पूरे उपनिषद तीर्थकर याद नहीं होते हैं तो किस कैसे उसको याद कर सकते हो, ये सारा कुछ भी हम ट्रिक द्वारा करा रहे हैं। जैसे कि आप याद एस डी जी वन में गरीबी है और एस डी जी टू में भुखमरी है, एस डी जी थ्री में स्वास्थ्य है, है ना, चार में शिक्षा है, तो ये कैसे याद होगा आपको। और फिर जब गरीबी चलो याद भी हो गया, ये रैंक पता भी हो गया, अब इनकी रैंक मध्य प्रदेश की कौन सी लगी है। अच्छा, मैंने ये श्रेणी भी कल याद करवाई है ट्रिक की। जो लोग नए जुड़ेंगे उसको हमारे पुराने ऑडियो लेक्चर भी मिल जाएंगे टेलीग्राम पर और पीडीएफ भी मिल जाएंगे। लेकिन आप जुड़ो जल्द, जितना लेट जुड़ोगे उतना आपका पिछड़ता जाएगा, इसलिए आप फास्ट ज्वाइन कीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स से Whatsup group की लिंक मिलेगी, उसको भी जुड़िएगा। जो हाउसवाइफ हैं या जो लोग लड़के जॉब करते हैं, लड़कियां जॉब करती हैं, वो हमारे ये कोर्स लेकर उन लोग को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। प्राचीन काल में शिक्षा का विषय क्या था? उपनिषद, वेद, ब्राह्मण ग्रंथ या जैन पुराण, इनमें से कौन था जो प्राचीन काल में शिक्षा का विषय था? जिनसे प्राचीन काल में शिक्षा ली जाती थी तो वो कौन हुआ करता था? तो ये होते थे वेद। क्या होते थे? वेद होते थे प्राचीन काल में जिनसे शिक्षा ली जाती थी। उपनिषद की बात करें तो उपनिषद जो होते थे वो धार्मिक ग्रंथों का संग्रह होते थे। उपनिषद क्या होते थे? धार्मिक ग्रंथों का संग्रह होते थे और ये उत्तर वैदिक काल के ग्रंथ हैं। उपनिषद किस काल के ग्रंथ होते थे? उपनिषद जो थे वो उत्तर वैदिक काल के ग्रंथ होते थे, याद रखिएगा। उपनिषद किस काल के ग्रंथ होते थे? उत्तर वैदिक काल के ग्रंथ होते थे। उपनिषद में 200 से ज़्यादा ग्रंथ हैं। उपनिषदों में ब्राह्मण जो होती थी वो अंतिम सत्ता रहती थी। उपनिषदों में ब्राह्मण जो होती थी क्या होती थी? अंतिम सत्ता होती थी और इसमें आत्मा की अवधारणाओं पर जोर दिया था। तो याद रखिएगा, शिक्षा के विषय कौन होते थे प्राचीन काल में? वेद हुआ करते थे। प्राचीन ज्ञान परंपरा का सार किसको कहा जाता था? प्राचीन ज्ञान परंपरा का जो सार होता था वो किसको कहा जाता था? तो उपनिषदों को प्राचीन ज्ञान परंपरा का सार कहा जाता था। किसको कहते थे? उपनिषद को ही कहते थे। उपनिषद में जो कर्मकांड को अवर कहकर ज्ञान को महत्व दिया गया है। उपनिषद में कर्मकांड को क्या बोला है? उपनिषद में कर्मकांड को अवर बोला है। उपनिषद में कर्मकांड को क्या बोला है? अवर कहा गया है, याद रखिएगा। उपनिषद ये पूछ सकते हैं कि ये अवर क्या है, तो अवर क्या है? उपनिषद में ये कर्मकांड है। अवर क्या है? अवर उपनिषद में एक कर्मकांड है, याद रखना। उपनिषद में कर्मकांड को अवर कहकर महत्व दिया गया है। इसके अलावा उपनिषद में एक प्रेरणा का स्रोत भी मिलता है और बौद्ध धर्म के लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। उपनिषदों की जो मानक संख्या या मान्य संख्या देखें तो वो 108 है, लेकिन मेन मुख्य आठ हैं और वैसे तो 200-300 उपनिषद जो हैं वो जाने जाते हैं। मुख्य एक सौ आठ उपनिषद जो प्रमाणिक माने जाते हैं, इसमें सबसे मेन प्रमुख माने जाते हैं दस, और और पूरे जो मार्केट में पूरे जगह दुनिया भर में जो उपलब्ध है वो है दो सौ। तो ये याद रखिएगा। और आपसे पूछे कि उपनिषद के रचयिता कौन थे, तो व्यास ऋषि को उपनिषद का रचयिता कहा जाता है। किसको कहा जाता है? व्यास ऋषि को कहा जाता है। अगला है, उपनिषदों में पराविद्या का संबंध किससे है? उपनिषदों में पराविद्या का संबंध है विद्या से भी परे, मतलब तो उसका संबंध किससे है? अध्यात्म ज्ञान से है। उपनिषदों में पराविद्या का संबंध किससे है? उपनिषदों में परा पराविद्या का संबंध अध्यात्म ज्ञान से। फ्रेंड्स, कमेंट में एक आपके लिए क्वेश्चन दे रही हूँ, ऋग्वेद को पढ़ने वाले क्या कहलाते थे? देखो, हम हमने वीडियो mppsc 2025 के लिए जो सीरीज़ बनाई है वो एल सीरीज़ है वीडियो के लिए, और जो हमारे जुनून बैच की सीरीज़ है वो है जे सीरीज़। तो एल सीरीज़ में मैंने कल एक वीडियो करवाया था, उसमें मैंने पूरे वेद करवाए थे, आपको सारे वेदों से संबंधित सारे फैक्ट कवर करवाए थे। उसमें मैंने आपको बताया था कि जो ऋग्वेद होते हैं वो ऋग्वेद क्या होते हैं, ऋग्वेद का उपवेद कौन है, अरण्यक कौन है, ब्राह्मण कौन है, है ना। और उसी में मैंने बताया था कि ऋग्वेद को पढ़ने वाले क्या कहलाते हैं। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ऋग्वेद ऋग्वेद को जो पढ़ते हैं आपको क्या कहलाते हैं। हर वेद को पढ़ने वाले को अलग अलग बोलते हैं, नामों से जाना जाता है। ऋग्वेद को पढ़ने वाले को क्या जाना जाता है, आप लोग कमेंट करके मुझे बताएंगे। अगला है, भारतीय ज्ञान परंपरा के कितने आधारभूत तत्व माने जाते हैं? एक, दो, तीन या चार। कितने आधारभूत तत्व माने जाते हैं? तो तीन आधारभूत तत्व माने जाते हैं। कौन कौन से माने जाते हैं तीन आधारभूत तत्व? एक तो माना जाता है सत्य, एक क्या माना जाता है? सत्य मतलब सत्य। दूसरा माना जाता है प्रकाश, और तीसरा माना जाता है अमरत्व। तो भारतीय ज्ञान परंपरा के ऐसे तीन प्रकार माने जाते हैं। कितने माने जाते हैं भारतीय ज्ञान परंपरा के ऐसे तीन प्रकार माने जाते हैं। कौन कौन से? सत, प्रकाश और अमरत्व। कौन से? सत, प्रकाश और अमरत्व माने जाते हैं। अगला है, अस्तो मा सदगमय का वर्णन किस उपनिषद में लिया गया है? अस्तो मा सदगमय, तो अस्तो मा सदगमय जो है वो लिया गया है बृहद अरण्यक उपनिषद से। किससे लिया गया है? बृहद अरण्यक उपनिषद से लिया है। ये बृहद अरण्यक उपनिषद किसका है? तो ये शुक्ल यजुर्वेद का है। यजुर्वेद के दो प्रकार हैं, एक तो कृष्ण यजुर्वेद और एक शुक्ल यजुर्वेद। तो जो बृहद अरण्यक उपनिषद है वो शुक्ल यजुर्वेद से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा ये अद्वैत वेदांत और संन्यास निष्ठा का भी प्रतिपादक है, तो ये याद रखिएगा। और ये सबसे बड़ा है। और इसके बाद इसके जो लेखक हैं वो याज्ञवल्क्य हैं। कौन है इसके लेखक? याज्ञवल्क्य हैं। इसके बृहद और अरण्यक उपनिषद के कौन है? याज्ञवल्क्य ऋषि इसके प्रणेता हैं। अगला है, सृष्टि तत्व की विषय विवेचना किस उपनिषद में मिलती है? सृष्टि तत्व की विवेचना ऐतरेय उपनिषद में मिलती है।
ऐतरेय उपनिषद ऐतरेय अरण्यक का ही भाग है। इसमें ऐतरेय अरण्यक की दूसरी पुस्तक के चौथे, छठे और छठ, चौथे और छठे अध्याय शामिल होते हैं और ये आंतरिक या पौराणिक अर्थ को समझाता है अनुष्ठानों के। इसमें महावाक्य प्रगानम ब्रह्म पूर्ण ज्ञान है, ऐसा शब्द बोला गया है कि ब्रह्म ही पूर्ण ज्ञान होता है, ऐसा ऐतरेय उपनिषद में बोला गया है। तो सृष्टि तत्व की विवेचना किसमें मिलती है? ऐतरेय उपनिषद में मिलती है। ऐतरेय उपनिषद किसका है? ऋग्वेद का है। ऐतरेय उपनिषद किसका है? ऋग्वेद का है। फ्रेंड्स, ये कठिन कठिन चीज़ें याद नहीं होती हैं, इसी कारण से मैंने वो ट्रिक का ग्रुप बनाया है। अगर आपको भी ये कठिन फैक्ट याद नहीं होते हैं और आप चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट आपको mcq रूप में मिले, ट्रिक द्वारा मिले, तो हमारा बैच ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। अगला है, किस स्तूप को धर्मराजी का स्तूप कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत बार पूछा गया है। किस स्तूप को धर्मराजी का स्तूप बोला जाता है? तो सारनाथ के स्तूप को धर्मराजी का स्तूप बोला जाता है। इसको धमेक स्तूप भी बोलते हैं। कौन सा? धमेक स्तूप भी इसको बोलते हैं। और ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी के पास सारनाथ में स्थित है और इसका जो निर्माण किया था वो अशोक ने किया था। धर्मराजी का स्तूप का निर्माण किसने किया? अशोक ने किया था। और इसको क्या बोलते हैं? धमेक स्तूप भी बोलते हैं। याद रखना, ये उत्तर प्रदेश के सारनाथ में है, इसलिए इसको सारनाथ कहते हैं। और क्या बोला जाता है? धमेक बोला जाता है। और क्या बोला जाता है? धमेक इसको बोला जाता है। किसने निर्माण किया? अशोक ने इसका निर्माण किया था। ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे ज़्यादा उल्लेख है? ऋग्वेद में पशु चोरी का सबसे ज़्यादा उल्लेख है। पशु चोरी अपराध का सबसे ज़्यादा बार उल्लेख किया है ऋग्वेद में। किसका किया है? पशु चोरी का किया है। अगला है, भारतीय अंकगणित के अंतर्गत अंक गणना का सबसे पहले उल्लेख किस वेद में किया गया है? अंक गणना का उल्लेख बोल रहे हैं तो अंक गणना का उल्लेख सबसे पहले ऋग्वेद में किया है। कहाँ किया है अंक गणना का सबसे पहले उल्लेख? ऋग्वेद में अंक गणना का सबसे पहले उल्लेख किया है। ऋग्वेद सबसे प्राचीन ग्रंथ है। इसमें दस मंडल हैं और दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं। दस मंडल हैं और क्या है? दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करते जाइएगा सारे लोग। और इसके अलग अलग पार्ट लेके आऊँगी इस पूरे के जो जो भारतवर्ष है तो पूरा क्वेश्चन, क्योंकि अलग टॉपिक इसके क्वेश्चन नहीं मिलते हैं इसलिए अलग से ही इसके पूरे mcq बनाऊंगी। बाकी इस जो हमारे पचहत्तर सौ mcq आपको दे रही हूँ मैं हमारे जुनून बैच में, उसमें इसके सारे फैक्ट कवर होंगे। करीब एक हज़ार प्लस mcq मैं यूनिट वन के आपको दूंगी। अगला है, ऋग्वेद में विश्वामित्र और देवी के रूप में पूजे जाने वाली दो नदियों के बीच ऋचा का वर्णन है, मतलब कुछ मंत्रों का वर्णन है। वो दो नदियां कौन सी हैं? देखो वो दो नदियां हैं, एक तो है ब्यास और एक है सतलुज।
ब्यास और सतलुज। ऋग्वेद में विश्वामित्र और देवी के रूप में पूजे जाने वाली, मतलब जो विश्वामित्र ने इन दोनों नदियों के बारे में ऋचाएँ लिखी गए, तो याद रखिएगा विश्वामित्र ने किन दो नदियों के बीच में ऋचाएँ लिखी हैं, तो याद रखिए वो कौन कौन सी हैं। एक तो ब्यास है और दूसरी कौन सी है? सतलुज है। एक ब्यास है और दूसरी कौन सी है? सतलुज है, याद रखना। ऋग्वेद में वर्णन किया है, ऋग्वेद में दस मंडल हैं, दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं और इन ऋग्वेद में जो मंत्र हैं उसमें देवताओं की स्तुति की गई है। इसी प्रकार से इन दो नदियों की भी स्तुति उसमें की गई है। तो क्या है इनका नाम? ब्यास और सतलुज इन नदियों का नाम है। अगला है मनुस्मृति जो है वो किससे संबंधित है? मनुस्मृति जो संबंधित है वो विधि से संबंधित है, मतलब कानून से संबंधित है। मनुस्मृति को धर्मशास्त्र भी कहा जाता है। आपसे पूछते हैं इनमें से किसको धर्मशास्त्र कहा जाता है, तो मनुस्मृति को ही धर्मशास्त्र कहा जाता है। ये श्लोक में लिखी गई कानून की किताबें हैं और सबसे पुरानी स्मृति है, सबसे प्राचीन स्मृति कहा जाता है मनुस्मृति को। इतिहासकार के अनुसार मनु को प्रथम राजा और प्रथम विधि का जानकार भी माना जाता है। मनुस्मृति का सबसे पहले उल्लेख और सबसे पहले अनुवाद किया था सत्रह सौ छिहत्तर में। किसने अनुवाद किया था? विलियम जोन्स ने अनुवाद किया था। किसने किया था? विलियम जोन्स ने सबसे पहले मनुस्मृति का अनुवाद किया था। किसने किया था? विलियम जोन्स ने किया था। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आशा है वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारे Instagram से जुड़ जाइएगा जिसकी आईडी है akanksha उन्नीस सौ सत्तावन। Okay friends, thank you.